कीजिए Brajesh Misra का और आप देखना शुरू कर चुके हैं THEDEBATE। बहनों भाइयों, जेल के ताले खुलेंगे और आजम खान बाहर आएंगे 27 महीने के बाद। यूपी सरकार, मौजूदा यूपी सरकार आजम खान को आदतन अपराधी मानती है। हालांकि वो बहुत ही सीनियर लीडर हैं और UTTAR PRADESH की विधानसभा से लेकर देश की लोकसभा सब रिप्रेजेंट कर रहे हैं, लेकिन मौजूदा हुकूमत उन्हें आदतन अपराधी घोषित कर चुकी है। आज सुप्रीम कोर्ट से जमानत हुई है और उम्मीद की जा रही कि कल सुबह आजम खान 27 महीने के बाद खुली हवा में सांस ले पाएंगे और वो सीतापुर से रामपुर के लिए रवाना होंगे। आज की परिचर्चा आजम खान के 27 महीने के कारावास की और उसके बाद अब सियासत किस किधर रुख अख्तियार करेगी, इस विषय पर बात करेंगे। बहनों भाइयों, UTTAR PRADESH की राजनीति में रोज़ एक नए मोड़ आते हैं। आज भी एक नया मोड़ आया है। ये मोड़ है आजम खान को 27 महीने के बाद भारत की सर्वोच्च अदालत से जमानत मिल गई है। आजम खान जब जेल गए उसके बाद उनके खिलाफ 1, 2, 3, 4 या 10, 20, 50 नहीं, 89 केसेस उनके खिलाफ दर्ज हुए या फिर दर्ज कराए गए। आजम खान के खिलाफ कड़ी से कड़ी सख्त कार्रवाई UTTAR PRADESH की सरकार ने की और इस बात का पूरा बंदोबस्त किया कि आजम खान किसी कीमत पर जेल से बाहर न निकलने पाए और यूपी सरकार 27 महीने इसमें सफल भी रही। आजम खान को एक में बेल मिलती थी, दूसरा केस हो जाता था, दूसरे में बेल मिलती थी, चार और केस हो जाते थे। यह सिलसिला 27 महीने तक चलता रहा। आजम खान बेल पे बेल मांगते रहे और उनके खिलाफ एफआईआर पर एफआईआर होती रही। शायद ये रिकॉर्ड है। वैसे ये रिकॉर्ड मुलायम सिंह यादव के नाम है। उनके खिलाफ मायावती ने एक दिन के भीतर UTTAR PRADESH में 117 एफआईआर कराई थी। हालांकि मुलायम सिंह को एक ही बार में हाई कोर्ट ने सभी केस में जमानत दे दी थी। लेकिन आजम खान की किस्मत शायद उतनी अच्छी नहीं है। उन्हें 27 महीने कारावास भोगना पड़ा है और अब वो बाहर निकले। बाहर निकलने के बाद आजम खान की राजनीति में क्या कोई परिवर्तन आएगा? समाजवादी पार्टी का साथ वो उस तरह से दे पाएंगे जो वो पहले दे रहे थे, या फिर आजम झुकेंगे नहीं, लड़ेंगे? वैसे आजम खान की अगर अब तक की राजनीति देखिए तो फ्लेक्सिबल पॉलिटिक्स रही है उनकी। कभी लड़ा उन्होंने, कभी झुके, कभी लड़े, कभी झुके, आगे बढ़ते रहे राजनीति में। और UTTAR PRADESH में लहर किसी की भी हो, आंधी किसी की भी हो, लेकिन रामपुर में आप आजम खान को हरा नहीं सकते हैं। उनको हराना लगभग मुश्किल है, बहुत मुश्किल है। जैसे आप कुंडा में रघुराज प्रताप सिंह को नहीं हरा सकते हैं, रामपुर खास में आप प्रमोद तिवारी के परिवार को नहीं हरा सकते हैं, हरदोई में नरेश अग्रवाल को नहीं हरा सकते हैं, मऊ में मुख्तार अंसारी को नहीं हरा सकते हैं, शाहजहांपुर में सुरेश खन्ना को नहीं हरा सकते हैं और कानपुर में सतीश महाना को नहीं हरा सकते हैं। उसी तरह, बल्कि उससे ज़्यादा, रामपुर में आजम खान और उनके परिवार को हराया नहीं जा सकता।
यही आजम खां की ताकत है। दरअसल राजनीति में नेताओं को ताकत कहाँ से मिलती है? जनता से मिलती है। जनता अगर उनके साथ है तो वो बेहद ताकतवर होते हैं, सत्ता हो या ना हो। और आजम खां अपनी लोकप्रियता जनता से प्राप्त करते हैं, उनके मसाइल उठा के, उनके मुद्दे उठा के। लेकिन 27 महीने से आजम खां की कोई आवाज़ बाहर नहीं आई। अब जब वो बाहर आएंगे तो उनके तेवर देखने लायक होंगे। उन्होंने लोकसभा से इस्तीफा दे दिया है, वहां उपचुनाव होंगे और रामपुर की अपनी विधानसभा की सीट वो कैरी कर रहे हैं। अब वो अखिलेश यादव के साथ प्रतिपक्ष में बैठेंगे। उम्मीद करिए, और ऐसी पूरी संभावना है कि ये जो बजट सत्र है, आजम खां उसमें असेंबली के भीतर बैठे रहेंगे और मुकाबला बड़ा दिलचस्प होगा। तो उस दृश्य की आप कल्पना करिए जो बस कुछ ही दिनों में आपको असेंबली में दिखने वाला है। आजम खां की ओथ भी होनी है और उसके बाद वो अखिलेश यादव के साथ बैठकर UTTAR PRADEsh की विधानसभा में प्रतिपक्ष की भूमिका का निर्वहन भी करेंगे। इससे राजनीति में कितना बदलाव होगा, आजम खां कोई बदले हैं नहीं बदले हैं, तमाम चर्चे हैं कि वो अखिलेश यादव और समाजवादी पार्टी से रूठे हैं, लेकिन अगर रूठे हैं तो क्यों, और अगर रूठे हैं तो फिर उनका दूसरा ठिकाना क्या होगा, क्या कुछ अलग करेंगे? क्योंकि अभी तो पार्लियामेंट इलेक्शन होने हैं और उन्हें समाजवादी पार्टी की ज़रूरत है, क्योंकि उन्हें अपने परिवार के किसी सदस्य को बाई इलेक्शन लड़ाना है और फिर प्रॉपर जनरल इलेक्शन भी 2024 में लड़ाना होगा। लिहाजा आजम खान समाजवादी पार्टी के खेमे से बाहर जाएंगे, इस बात की संभावना बेहद कम है। मैं चाहता हूं कि कुछ बयान आप सुने, फिर आज की परिचर्चा को हम आगे बढ़ाते हैं।
देखिए, ये सच्चाई की जीत है। जिन लोगों ने हमारा साथ दिया है, घर आकर हमारी हिम्मत बढ़ाई है, उन सभी लोगों को मैं की मैं शुक्रगुजार हूँ, शुक्रिया कहना चाहूँगी।
आज इस चीज को माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने महसूस किया कि UTTAR PRADESH में जिस तरीके से आजम साहब पर फर्जी मुकदमे पर मुकदमे लगा करके उनको परेशान किया जा रहा है, इसीलिए सर्वोच्च न्यायालय ने विशेषाधिकार का प्रयोग करते हुए अंतरिम जमानत आजम साहब को दी है।
आजम खान आज अपने कर्मों की सजा भुगत रहे हैं और आजम खान के खिलाफ कोई राजनीतिक प्रकृति के मुकदमे नहीं है, कोई सरकार ने दाखिल किए मुकदमे नहीं है। ये मुकदमे उन पीड़ितों की तरफ से, वंचितों की तरफ से और शोषितों की तरफ से दाखिल किए गए हैं जिन पर सत्ता के रसूख में आजम खान ने अन्याय करने का काम किया था।
मेरे साथ आज के कार्यक्रम में ओपी सिंह हैं, भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता, संजीव सिंह कांग्रेस से हैं, नाहिद लारी खान समाजवादी पार्टी से हैं, दीपक मिश्रा पीएसपीएल से हैं, सुशील दुबे जाने माने पत्रकार, रमेश ठाकुर जी राजनीतिक विश्लेषक हैं और VIRENDRA SINGH जी हमारे स्टेट हेड। बहुत शुक्रिया, धन्यवाद। तो भाई ओपी सिंह जी आपको मुबारक।